जामिया मीलिया इसलामिया कि बाते हैं जो वो आपके साथ शेर करना चाते हैं अपने दिये रिव्यूज में शिक्षा.com पर हम देखेंगे कि जामिया का प्लेस्मेंट कैसा है, इंफ्रस्रक्ट्रक्टर कैसा है, फैकल्टी कैसी है, यहां के कोर्से प्रॉमिनेंट कौन कौन से हैं इसके लाव और बहु इसके लावा बहुत सारी स्पोर्ट्स फेसिलिटीज हैं, यहां पर आपको बास्केटबॉल कोर्ट, पैड्मिंटन कोर्ट, ट्रिकेट, फुट्बॉल और एथलिटिक्स जैसे स्पोर्ट्स के लिए भी फेसिलिटीज मिल जाती हैं. स्टूइन्ट्स अपने रिव्यूज में बताते हैं कि इन्टार कांपस इस कनेक्टेड विद वाइफाई कनेक्टिविटी. 2022 की युनिवरसिटीज की एणायर रैंकिंग में जामिया को मिला है थर्ड प्लेस, यानि की पूरे भारत में जामिया मिलिया इस्लामिया हम ये भी बता दे कि there is an overwhelming 43% rise in the average package offered in 2022 as compared to 2021. यानि की अब जामिया मिलिया के students को पहले से बहतर placement packages मिल रहे हैं. 2022 में MCA के average package पे भी 59% का increase हुआ है. Now let's take a look at the actual numbers of the highest and average package offered to students in the placement drive in जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी. तो 2022 में the highest package offered to student was rupees 25 lakh per annum and the average package stood as 10 lakh rupees per annum. Reports की माने तो जामिया मिलिया इस्लामिया में जो students placement के लिए बैठे थे उनमें से 80-90% बच्चों का placement हो गया है. अब बात करते हैं उस aspect की जिसके बार में students की ज़्यादा दिल्चस्पी होती है यानि कि campus life की students यहाँ पर क्या कहते हैं जामिया मिलिया इस्लामिया के अंदर campus life क अराजर आएगा. The campus environment is relaxing. Students say the campus life at Jamia is majorly centered around academics. There are one to three monthly events but if you compare the campus life of Jamia with any other DU college then there is certainly less glitz and glamour. इस university के अंदर courses की कमी नहीं है लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम top courses को देखेंगे तो top courses है BSc, BA, BTEC, MA और MBA. BSc की tuition fees यहाँ पर 23.4 thousand से लेकर 3.9 lakh रुपीज तक जा सकती है. BA की fees 20,000 रुपीज से लेकर 45,000 रुपीज तक जा सकती है. BTEC की fees range करती है 14.96 thousand से लेकर 1 1.29 lakh के बीच. MA की fees 13.4 thousand से लेकर 1.61 lakh तक जा सकती है. MBA की fees range करती है 4.4 thousand से लेकर 53.34 thousand तर. अब इससे पहले कि हम जाम्या की रेटिंग्स को चेक करें, आइए चलके देखते हैं कि जाम्या में cut-offs क्या थी 2021 में different courses के लिए. तो BSC में unreserved category के लिए cut-off थी 38.75, BA Arts के लिए unreserved category में cut-off थी 69.75, BBA में unreserved category के लिए cut-off थी 60.5, MA के लिए unreserved category में cut-off थी 58.5, वहीं MBA में unreserved category के लिए cut-off high थी around 85.5. तो जैसे आपका वो decide करता है कि एक politician का career किस रहा जाएगा और politician कैसा है वैसे ही आपकी ratings चिक्षा.com पर decide करती हैं college किस तरह का है जिसमें बच्चे interested होते हैं admission लेने के लिए तो आएए देखते हैं कि Jamia Milia Islamia University की ratings क्या कहती है जम्या Milia Islamia University को students ने 5 में से दिये हैं overall 4.3 stars जिसमें से placements को मिले हैं 3.6, infrastructure को मिले हैं 4.4 stars, faculty and course curriculum को 4.3, crowd and campus life को 4.3 और value for money को सबसे ज़्यादा 4.7 stars तो ये था Jamia Milia Islamia University का college review जो की completely based है शिक्षा.com पर दिये students के reviews पर आपको कैसा लगा ये review हमें बताईएगा comment section में इसके लावा अगर आप किसी information को add करना चाते हैं तो वो भी आप हमें comment में बता सकते हैं बागी अगर किसी college की बारे में आप ज़्यादा information लेना चाते हैं य करता हैं बता सकते हैं ये शिक्ष़रों की बारे में ज़्ट हैं टो का लावा अगरे सकते हैं था हैं आप हैं ऑ